नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार अपने राजनीतिक विश्लेषक शशांक तिवारी के साथ छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के एक और पहलू पर बात करने के लिए आज यहाँ मौजूद हूँ। आज हम बात करेंगे सरगुजा संभाग की सीटों पर। सरगुजा कई मायनों में बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब कभी छत्तीसगढ़ को अलग अलग हिस्सों में देखने की कोशिश होती है तो दक्षिण छत्तीसगढ़ के शक्ल में बस्तर को देखा जाता है, उत्तर छत्तीसगढ़ की शक्ल में सरगुजा को देखा जाता है, उसके बाद के बाकी इलाके को मैदानी इलाका कह दिया जाता है। ये दो हिस्से जो हैं राज्य के दो अलग अलग सिरों पर हैं। इन दो हिस्सों में आदिवासी सीटों की बहुतायत है। बस्तर में तो बारह में से कुल एक सामान्य सीट है, अनारक्षित सीट है, बाकी ग्यारह आदिवासी आरक्षित सीटें हैं। ऐसा सरगुजा जो है इसलिए पिछले चुनाव से बहुत महत्वपूर्ण बना हुआ है कि पिछली बार सरगुजा की जो चौदह सीटें हैं, चौदह विधानसभा सीटें पूरी की पूरी कांग्रेस में चली गई थी। ये बहुत ही मुश्किल और नामुमकिन किस्म का रहता है। ऐसा बस्तर में भी नहीं हुआ था, जहाँ की आज बारह विधायक हैं।
जी।
जब विधानसभा के चुनाव हुए थे 2018 में, उस वक्त बस्तर में भी बारह विधायक नहीं थे कांग्रेस के, बाद में उपचुनाव वगैरह से हुए हैं।
जी। नहीं थे। हम्म। जी।
लेकिन सरगुजा, सरगुजा ने तो विधानसभा चुनाव में ही चौदह की चौदह सीटें कांग्रेस पार्टी और एक किस्म से वहाँ कांग्रेस के सबसे बड़े नेता टी एस सिंहदेव के हाथ में दे दी थी कि जाइए महाराज सरकार बनाइए।
जी। जी।
कुछ इसी किस्म का माहौल था।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ सरगुजा को लेकर यह चर्चा भी थी कि वोटरों ने इतनी बहुतायत में पूरी की पूरी सीटें इसलिए दे दी थी, उनको उम्मीद थी कि टी एस सिंहदेव मुख्यमंत्री बनेंगे।
बनेंगे।
ये अलग बात है कि नहीं बन पाए, वो बहुत लंबी कहानी है। हम अगर उस कहानी में अभी उलझ जाएंगे, जिसको कि हम कई कई बार यहाँ कह भी चुके हैं, तो इन चौदह सीटों का विश्लेषण धरे रह जाएगा। बस्तर के मुकाबले भी दो सीटें ज़्यादा हैं, समय बहुत लगता है बात करने में।
जी।
हम लोग अखबार के काम को छोड़कर भी यहाँ वहाँ से वक्त निकाल कर यहाँ आए हैं। तो हम बात शुरू करेंगे सरगुजा की चौदह सीटों पर, जो आज पूरी की पूरी कांग्रेस के पास हैं और जहाँ से भाजपा को उम्मीदें हैं। उम्मीद तो इसलिए भी रहेगी कि जहाँ उसके हाथ में नील बटे सन्नाटा है, वहाँ पे कुछ ना कुछ तो हासिल होगा ही। एक सीट भी हासिल होगी तो भाजपा पिछले चुनाव के मुकाबले तो आगे बढ़ी दिखेगी ही। तो उसकी उम्मीदें बहुत हैं भाजपा की वहाँ पे। देखना है कि कितनी सीटें मिलती हैं, देखना है कि टी एस सिंहदेव या कांग्रेस के नाम पर वहाँ कितनी सीटें मिलती है। बड़ा जटिल इक्वेशन है सरगुजा का, आसान नहीं है। आप ध्यान से सुनिएगा, ये छत्तीसगढ़ का सबसे दिलचस्प 14 सीटों वाला इलाका है। है ऐसा?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये छत्तीसगढ़ का सबसे ही दिलचस्प इलाका है सरगुजा का। इसके बारे में बात करते हैं शशांक।
जी।
यहाँ की सीटों पे हम बात करें अलग-अलग, इसके पहले मैं मोटे तौर पे समझना चाहता हूँ आपको, सरगुजा ने क्यों पिछले साल इस तरह से कांग्रेस को वोट दी, दिया था, इस बार क्या माहौल आपको दिखता है?
जी। जी। जी।
हम व्यापक दृष्टि से बात करें, उसके बाद एक-एक सीट पे बात करेंगे।
जी। जी। हुआ ये था कि पिछले बार 2018 में विधानसभा चुनाव में नेता प्रतिपक्ष थे टी एस सिंहदेव।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक माहौल था कि ये मुख्यमंत्री बन सकते हैं, तो उसके बाद बढ़ चढ़ के लोगों ने उत्साह, माहौल भी उस तरह का बना कि सीएम बन सकते हैं, बन सकते हैं, इस तरह का प्रचारित भी हुआ।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो बढ़ चढ़कर लोगों ने वोट किए कांग्रेस के पक्ष में।
हम्म।
पहली बार बरसों बाद, राज्य बनने के बाद तो पहली बार ऐसा हुआ कि 14 में से 14 सीटें कांग्रेस की झोली में चली गई और खुद टी एस सिंहदेव करीब करीब चालीस हज़ार, उनचालीस हज़ार, चालीस हज़ार वोटों से जीते।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, लेकिन इस बार परिस्थितियां थोड़ी बदली हुई है, बदली हुई, काफ़ी बदली हुई है।
हम्म। हम्म।
बदली हुई ये है कि टी एस सिंहदेव सीएम नहीं बन पाए, आखिरी के तीन दो महीना पहले डिप्टी सीएम बने, प्रभाव उतना नहीं रहा, नाराज़गी रही।
हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा दो तेज तर्रार विधायक, उनके कुछ जो उनके विधायक थे उनकी टिकट कटी, तो इनका सबका व्यापक असर दिख रहा है।
हम्म।
चलो जी।
मेरे ख्याल से एक चीज़ और हुई कि ये जिन दो विधायकों की टिकट कटी है, इन विधायकों ने पिछले ढाई साल में जिस तरह से मोर्चा खोल के रखा था टी एस सिंहदेव के खिलाफ, और टी एस सिंहदेव को बार-बार सार्वजनिक रूप से नीचा दिखाने का काम इनमें से कम से कम एक विधायक बृहस्पति सिंह तो लगातार करते थे, शायद कोई मौका उन्होंने नहीं छोड़ा।
जी। जी। करते रहे, बिल्कुल। जी।
शायद छत्तीसगढ़ के इतिहास में पिछले 23 साल में अपने ही पार्टी के एक सबसे बड़े नेता के खिलाफ जितना ओछा अभियान उन्होंने चलाया था बृहस्पति सिंह ने, इतना ओछा अभियान शायद किसी पार्टी के किसी विधायक ने अपने एक नेता के खिलाफ नहीं किया था।
जी। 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 नहीं किया था। इसमें कुछ हद तक कांग्रेस संगठन भी जिम्मेदार है, प्रभारी वगैरह की उन्होंने इस तरह की गतिविधियों पर लगाम नहीं लगाया और टिकट कटी तो उसका असर दिख रहा।
हम्म, हम्म। ये जिस वक्त जिस वक्त बृहस्पति सिंह का हमला हुआ उस वक्त कांग्रेस के यहाँ पे प्रभारी कौन थे?
जी। पीएल पुनिया थे, पीएल पुनिया जी थे।
पीएल पुनिया थे।
जी।
ये वही पुनिया है क्या जिनका बेटा उत्तर प्रदेश से चुनाव वगैरह लड़ा था?
जी, सतीश पुनिया लड़े हुए थे।
लड़के हारे हुए हैं और ये वही पुनिया है जिनके बारे में छत्तीसगढ़ में कई तरह की अप्रिय चर्चाएं रहती थी, ये वही हैं।
हारे हुए थे, बिल्कुल। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जी।
ये वही पुनिया है क्या जिनके बारे में छत्तीसगढ़ में ये चर्चा रहती थी कि ये गुटबाजी का खुला हिस्सा बने हुए थे?
जी। इस तरह की बहुत सारी बातें प्रचारित हैं उनके बारे में और कुछ हद तक ठीक भी लगता है, कुछ जगह शिकायतें भी हुई अलग अलग स्तरों पे।
हाँ। हाँ।
ये पुनिया जी के बारे में जो सरकार आने के बाद काफ़ी कुछ उनके हाव भाव बदले हुए थे, इस तरह की बातें तो थी उनको, बहुत सारे परिचर्चित हैं जी।
हम्म। हाँ। बहुत सारी अप्रिय चर्चाएं होती थी जिनमें से कई किस्म की चर्चाओं का सार्वजनिक उल्लेख ठीक नहीं है, ऐसी भी चर्चाएं थी, आपके जानकारी में भी होंगी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, हम उनको अफवाह मान के उसके बारे में ज़्यादा चर्चा अभी नहीं करते हैं। बुजुर्ग आदमी है पुनिया जी, अब उनके बारे में क्या चर्चा करना, मुझको नहीं लगता कि कांग्रेस उनको बाद में दोबारा कभी यहाँ का प्रभारी बनाएगी, ऐसा तो आसार नहीं दिखता है ना।
जी बिल्कुल। नहीं नहीं, हाँ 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 बिल्कुल।
ठीक है, यानी हमारे लिए कोई खतरा नहीं है इतनी बात करने से उनके बारे में।
हम्म, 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 बिल्कुल।
तो ये बृहस्पति सिंह का जो अभियान चला था बाबा के खिलाफ, और टी एस बाबा ने ये कहा था कि जिन लोगों ने हमारे परिवार के खिलाफ बातें की है, अपमान किया है परिवार का, उनसे कोई समझौता नहीं किया जाएगा, ऐसा ही था।
जी। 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 बिल्कुल ऐसा ही था।
तो बाबा के ये तेवर थे कि अगर इन दो लोगों को टिकट मिल जाती कांग्रेस की तो बाबा घर भी बैठ सकते थे, चुनाव ही नहीं लड़ते, घर बैठ जाते वो, कि आपको पार्टी जैसा चलाना है चलाओ, ओछे लोगों को ही आपको आगे बढ़ाना है तो उसमें मेरे आने का क्या काम है।
जी जी। चुनाव ही नहीं लड़ते। जी बिल्कुल। चलाओ। बिल्कुल।
तो कांग्रेस पार्टी ने एक समझदारी दिखाई कि ये ऐसे लोगों को टिकट नहीं दी और टी एस बाबा को घर बैठने के लिए मजबूर नहीं किया।
जी। जी। नहीं किया।
तो जो भी प्रभारी हैं यहाँ की या जो खड़गे जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इनको थोड़ी सी क्रेडिट दे सकते हैं कि इन्होंने एक संतुलन कायम रखा।
जी। संतुलन बना के रखा। जी जी।
अच्छा, अब क्या स्थिति है सरगुजा की और?
अब इन सब के बाद भाजपा यहाँ काफ़ी सक्रिय रही हाल में, खास करके जो प्रभारी हैं, सह प्रभारी नितिन नबीन, ये एक तरह से सरगुजा बेल्ट को ही देखते रहे और पिछले तीन चार सालों में लगातार बैठकें करते रहे, संगठन को खड़ा करने की कोशिश की गई और इसका असर दिख रहा है।
ऐसा। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। ऐसा।
हाँ, और काफ़ी पार्टी पहले के मुकाबले बहुत मजबूत स्थिति में दिख रही है।
ऐसा।
हम्म।
पहले का मतलब 2018 के मुकाबले।
अट्ठारह दो का दो हज़ार अट्ठारह के मुकाबले काफ़ी मजबूत स्थिति में दिख रही है।
हम्म। मुझको अगर हल्का सा याद पड़ रहा है तो एक केंद्रीय मंत्री रेणुका सिंह को भी यहाँ से उतारा गया है।
उतारा गया है। अब हम शुरुआत करेंगे चर्चा में तो उसमें पहली बार जी।
एक एक हाँ एक गृह मंत्री रहे हुए हैं छत्तीसगढ़ के रामविचार नेताम, राज्यसभा सदस्य रहे हुए हैं, सांसद भी हैं, उनको भी उतारा गया है वहाँ से।
जी। सांसद भी हैं भी एक जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो कम से कम दो सांसद तो मुझको याद पड़ रहे हैं भाजपा के।
जी जी।
तो इन्होंने, भाजपा ने उसको सरगुजा को इस हिसाब से महत्व दिया है कि दो मौजूदा सांसदों को वहाँ से उतार दिया है, ऐसा है।
जी। जी। जी।
उसमें एक प्रदेश अध्यक्ष हैं रहे हैं, केंद्रीय मंत्री रहे हैं विष्णुदेव साय, लड़ ही रहे हैं।
हाँ हाँ।
गोमती साय जो मौजूदा सांसद है पांथल गांव से लड़ रही हैं।
हाँ। हाँ।
राम विचार नेताम राज्यसभा सदस्य हैं, वो लड़ ही रहे हैं।
हाँ।
केंद्रीय मंत्री रेणुका सिंह।
रेणुका सिंह।
तो चार मजबूत नेता वो तो मैदान में हैं ही।
ये ये इसमें से तीन मौजूदा सांसद हैं और एक भूत सिर्फ सिर्फ एक हैं, वही तो वही दो मौजूदा सांसद हैं, दो भूतपूर्व सांसद हैं, तो ये चार लोग वहाँ से बड़े लोग हैं 14 में से।
जी। नहीं, मौजूदा सांसद सिर्फ एक ही है। नहीं, दो दो सांसद हैं। जी। जी। बड़े लोग जी।
और दूसरा ये बतलाइए, जो 21 लोगों की पहली लिस्ट आई थी भाजपा की, जो सबसे ही पहले आ गई थी, कांग्रेस का नामो निशान उस समय लिस्ट के मामले में नहीं था, उस 21 में सारे के सारे हारे हुए सीटों के कैंडिडेट तय किए थे।
जी। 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 जी जी।
उसमें सरगुजा की बहुत सारी सीटें थी, कुछ बाहर की भी थी, लेकिन सरगुजा की बहुत सीटें थी उस 21 में।
बहुत सारी सीटें थी। जी जी बहुत सारी सीटें थी। जी जी।
मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि सरगुजा में भाजपा ने कैंडिडेट तय करने और प्रचार शुरू करने में भी एक खासी बड़ी लीड ले ली।
लीड ली थी और उसका असर दिख रहा है कि हाँ, कि उसके जो तैयारी थी, जो पहले घोषणा का फ़ायदा मिला, वो अब धीरे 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 समय आते आते दिख रहा है।
ऐसा। हम्म। हम्म।
अब चुनाव
लेकिन ऐसा भी कहीं कहीं कहते हैं उम्मीदवार की अगर बहुत पहले घोषित कर दोगे तो मीटर घूमने लगेगा और वोटरों पे खर्च बहुत होने लगेगा, पहले से घोषित मत करो, आखिरी दिन घोषित करो, निचोड़ लेंगे वोटर हमको, ऐसा भी कुछ होता है क्या?
जी। जी। उनका प्रचार का तरीका थोड़ा अलग बदला हुआ था।
हम्म।
इनको पहले कहा गया था कि आपको प्रचार दूसरे ढंग से बैठकों में हिस्सा लेना, लोगों को मेल मुलाकात, एक अलग से गाइडलाइन तैयार किया गया था।
नए कपड़े मत सिलाना, बड़ी गाड़ी में मत घूमना, लोगों से प्रेम से बात करना, मीडिया से ज़्यादा बात मत करना, ऐसे कई एक लिस्ट क्या क्या नहीं करना है भाजपा ने इन लोगों को दी थी।
नए मत सिलवाना, बड़ी बात, बिल्कुल। यहाँ मत करना दी थी।
ठीक, अब अपन बात करते हैं सरगुजा की एक एक सीटों को लेकर, है ना?
जी। जी।
पहली सीट यहाँ पर है जो छत्तीसगढ़ विधानसभा की सीट नंबर एक भी है।
जी।
भरतपुर सोनहत नाम है उसका, जोड़ा नाम है भरतपुर सोनहत।
जी। जी।
ये बतला दूं मैं जिन लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है कि सरगुजा एक का ये पूरा का पूरा इलाका जो है ये झारखंड और उत्तर प्रदेश, उस तरफ से लगा हुआ है ये।
जी। हाँ। उत्तर प्रदेश से लगा हुआ है, बिल्कुल।
यहाँ की जो संस्कृति है, यहाँ के जो कारोबारी हैं, इनमें भी उस तरफ से आए हुए बहुत सारे लोग हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
इसको सरगुजा की भाषा जो है वो भी बोली जो है वो खाली छत्तीसगढ़ी नहीं है मैदानी इलाकों की, वो सरगुजिया अलग बोली है थोड़ा, वहाँ की संस्कृति भी अलग है, तो इसलिए उसको थोड़ा सा एक अलग नज़रिए से भी देखने की ज़रूरत है।
जी। अलग बात, बिल्कुल बिल्कुल।
भरतपुर सोनहत विधानसभा ये अनुसूचित जनजाति की एसटी रिजर्व सीट है ये।
जन जनजाति की है। जी।
यहाँ पर अभी कांग्रेस के मौजूदा विधायक जो हैं गुलाब कमरो हैं और यहाँ पे भाजपा की उम्मीदवार जो हैं वो रेणुका सिंह हैं।
जी। जी।
लेकिन इनके अलावा कुछ एक और प्रमुख उम्मीदवार भी हैं भरतपुर सोनहत में। हम छत्तीसगढ़ विधानसभा की लिस्ट की बोहनी यहीं से कर रहे हैं। एक नंबर सीट है ये।
जी।
एक नंबर सीट यानी बोलचाल की भाषा में एक नंबर नहीं, चुनाव आयोग की लिस्ट में एक नंबर। वैसे तो नब्बे की नब्बे सीटें एक नंबर हैं, कोई किसी से कम या ज़्यादा नहीं है।
जी।
तो भरतपुर सोनहत, शशांक भरतपुर सोनहत के बारे में बताइए, क्या है यहाँ का हाल?
ये मौजूदा विधायक हैं गुलाब कमरो, पार्टी ने उन्हें रिपीट किया है।
हाँ। हम्म।
और दूसरा केंद्रीय मंत्री रेणुका सिंह मैदान में भाजपा ने।
हाँ।
और तीसरी चीज़ ये है gondwana gantantra party, यहाँ श्याम सिंह मरकाम मैदान में है।
अच्छा। ये हीरा सिंह मरकाम जो इस पार्टी के शुरू से नेता रहे, ये उन्हीं से कुछ संबंध है क्या इनका?
जी। संबंध है जी।
अच्छा।
इसमें थोड़ा सा मैं बता दूं कि ये ये सीट है, ये कोरिया ज़िले में आते हैं तीनों, अविभाजित कोरिया ज़िले की सीट है और ये कोरबा विधानसभा के हिस्सा है।
हाँ। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, रेणुका सिंह दूसरे क्षेत्र से जाके लड़ रही हैं, वो सरगुजा की सांसद है।
लेकिन किसी ने कहा कि उनकी माँ का घर यहाँ पे है, मायका यहाँ पर है।
मायका उनका, मायका उनका है, ये उनके पास है।
हाँ। हाँ।
तो अब ये चूँकि मैदान में है और पिछले दो चुनाव से यहाँ हारती रही है, पिछली बार अच्छी खासी लीड थी, मतलब अब अट्ठारह बीस हज़ार की, पंद्रह पंद्रह कांग्रेस की लीड थी, सोलह एक हज़ार के करीब लीड थी।
हम्म। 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 ये कांग्रेस की लीड थी यहाँ से। हाँ। हम्म हम्म।
तो इस बार रेणुका सिंह को उतारा है।
हम्म।
गुलाब कमरो मजबूत व्यक्ति हैं और मिलनसार हैं।
हम्म। हम्म।
और इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसका अब चूँकि रेणुका सिंह है, बहुत तेज़ तरार आक्रामक आक्रामक प्रचार के लिए जानी जाती है, प्रचार कर भी रही है
हम्म। बहुत तेज तर्रार है। हाँ। नहीं, बिना प्रचार के भी वो आक्रामक रहती हैं।
बिल्कुल। तो इन सब के बीच में विधायक के ऊपर हमले भी कर रही हैं अभी कि स्वेच्छानुदान में गड़बड़ी वड़बड़ी, लेकिन इनके ऊपर बहुत ज़्यादा इसलिए असर नहीं करता, जो भी आए हैं उनकी मदद की।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे एक भाजपा का मंडल अध्यक्ष वो भी उनकी भी मदद की, तो बहुत ज़्यादा असर नहीं कर रहा है।
अच्छा। हम्म।
रेणुका सिंह के साथ समस्या ये है कि वहाँ स्थानीय नेता अभी पूरी तरह उनके साथ जुट नहीं पा रहे हैं भाजपा के, चाहे उनके तौर तरीके हो या वो
भाजपा के। हाँ। यानी उनको लग रहा है भाई तुम्हारी डोली उठ गई थी, तुम यहाँ से विदा हो गई थी, फिर अब तुम मायके आ गई हो तो तुम ससुराल में भी नेतागिरी करोगी और यहाँ मायके में भी नेतागिरी करोगी, तो हम लोग क्या करेंगे?
बिल्कुल। हाँ, तो वो चीज़ें उनको परेशान हैं, परेशानी है पूरी तरह, भाजपा ही एकजुट नहीं हो पाए हैं।
हम्म हम्म हम्म
और इन सब के बीच में श्याम सिंह मरकाम ये मजबूत हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
पिछले चुनाव में, ये पिछली बार भी 2018 में भी मैदान में थे, तब साढ़े छब्बीस हज़ार वोट मिले थे इनको
हाँ। साढ़े छब्बीस हजार कांग्रेस और भाजपा दोनों के रहते हुए।
जी, दोनों के रहते हुए। और इस बार भी उतने ही ये उतने ही दमदार, बल्कि पहले से ज़्यादा मजबूत दिख रहे हैं।
अच्छा।
हाँ, तो कुछ असंतुष्ट जो भाजपा से असंतुष्ट हैं, ऐसा पता चला है कि वो सब गोंडवाना की तरफ भी दिख रहे हैं थोड़ा सा।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो अच्छा, गुलाब कमरों के साथ ये है कि सहज व्यक्ति है, खूब दौरे किए हैं पिछले अपने पाँच सालों में, काफ़ी उनको लेके एक तरह से वो रहे हैं, तो थोड़ा मजबूत स्थिति में दिख रहे हैं इन सब के।
हम्म हम्म हम्म। यानी आप जो कह रहे हैं उससे मुझको ये एक तस्वीर बन रही है कि इस सीट पर ये थोड़ा कंट्रास्ट है।
जी। जी। जी।
आप कह रहे हैं ये सहज हैं, सरल हैं, विनम्र हैं, सबका काम करते हैं।
जी। जी। जी।
दूसरी तरफ मुझको रेणुका सिंह की जो इमेज मेरे दिमाग में है, कई किस्म की घटनाओं से, कई किस्म की खबरों से, मेरा उनका रूबरू मुलाकात बहुत कम है, एक आध बार की कहीं की है।
जी। जी। हाँ जी। जी।
तो मुझको ऐसा लग रहा है कि वो इतनी तेज़ तर्रार हैं कि अपने पार्टी के लोगों से भी उनके झगड़े चलते ही रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
और गुलाब कमरों का आप कह रहे हैं कि दूसरी पार्टी के लोगों से भी प्रेम संबंध उनके रहते हैं, तो थोड़ा थोड़ा अजीब सा टकराव है ये।
प्रेम संबंध बना, बिल्कुल। अजीब सा टकराव झोले हैं, लेकिन वो इस वो इसी वजह से है कि वो थोड़ा सा बेहतर स्थिति में दिख रहे हैं अभी तक।
जी ऐसा, हाँ।
हाँ, तो रेणुका सिंह के साथ समस्या ये है कि अब तक बाहर वो लोग भीतर बाहर ही मान के चल रहे हैं, स्थानीय कार्यकर्ता जो पुराने टिकट के दावेदार थे वो पूरी तरह जुट नहीं पा रहे हैं।
ऐसा, हम्म।
हालांकि उन्होंने बहुत एक दांव खेला है कि केंद्रीय मंत्री होते हुए कि इस रोड में रेलवे का स्टॉपेज नहीं है, उसका चिट्ठी विट्ठी लिख लुखा के जितना माहौल बनाने की कोशिश कर रही हूँ वो तमाम कर रही हैं।
हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
और कुछ लोग बता रहे हैं कि अब थोड़ा और आने वाले दिनों में काफ़ी और उस तरह की रणनीति बना रही हैं कि भाजपा यहाँ मजबूत हो जाए।
हम्म। हम्म। मैं यहाँ पे एक बात कहना चाहूँगा कि राजनीति में अगर भरतपुर सोनहत के लोग रेणुका सिंह को बाहर का मानकर भाजपा के लोग उनका साथ पूरा नहीं दे रहे हैं, जैसा शशांक का कहना है, मैं इसको असल जीवन में ठीक नहीं मानता। मेरा मानना है कि बेटी विदा होके जाती भी है कहीं पे तो मायके पे तो उसका पूरा हक बने ही रहना चाहिए। जब वो लौट के आए तब उस गांव की, उस घर की बेटी रहना ही चाहिए। तो आप पारिवारिक जीवन में, सामाजिक जीवन में इसको आदर्श स्थिति मत मानना कि लोग उसको पराया मान रहे हैं, अपने यहाँ की नहीं मान रहे हैं, उसका ससुराल दूसरी जगह है, यहाँ से क्यों लड़ रहा है। इसको असल जीवन में बिल्कुल मत मानिएगा। जब भी बेटी किसी भी वजह से लौट के आए, चाहे दो दिन आए तीजा पे, चाहे दो साल के लिए, चाहे ससुराल छोड़ के लौट के ही आ जाए, उसका स्वागत कीजिएगा। आप भरतपुर सोनहत के भाजपा के लोगों के हिसाब से मत चलिएगा। असल ज़िंदगी में बेटी का पूरा हक मायके पे बने रहना चाहिए।
ठीक।
हाँ शशांक, अब राजनीति की बात करें, ये तो मैं ऐसे ही लफाजी कर रहा था।
जी। तो और भी बाकी प्रत्याशी भी हैं, आम आदमी पार्टी और अन्य दलों से भी प्रत्याशी खड़े किए हैं, लेकिन मुख्य रूप से अभी पहली नज़र में यहाँ मुकाबला त्रिकोणी है, अब दमदार मजबूत त्रिकोणी है।
हाँ हाँ। अब आम आदमी पार्टी की उम्मीदवार जो हैं सुखवंती सिंह, महिला हैं ये, तो एक तो महिला होने के नाते रेणुका सिंह के 100, 200, 500 जितने भी वोट महिला होने के नाते नुकसान होगा, तो शायद आम आदमी पार्टी वो वोट काट सकती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी। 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 जी।
लेकिन एक चीज़ बतलाइए, अपन 14 सीटों की बात कर रहे हैं, लेकिन मैं इससे जुड़ी हुई एक दूसरी बात कर रहा हूँ, चूँकि दो महिलाओं की बात आ गई है।
जी। जी।
भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में जो महिलाओं के लिए बारह हज़ार रुपया साल रखा है, हज़ार रुपया महीना प्रति महिला को, तो मैं देख रहा था कि छत्तीसगढ़ के जो वोटर आबादी है उन वोटरों में 50 परसेंट से ज़्यादा महिलाएं हैं।
जी। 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 महिलाएं जी।
जो वोट डल रहे हैं उसमें 50 परसेंट से ज़्यादा महिला डाल रही हैं।
जी।
अगर इन महिलाओं को वो बारह हज़ार का मुद्दा आकर्षित कर रहा है कि ये पैसा तो मोर खाता में हर महीना एक हज़ार आ जाही, घर में बाकी पैसा जो आता है उसको तो आदमी जाके शाम को ओवर रेट में दारू खरीद लेता है, लेकिन ये पैसा तो उसके खाते में रहेगा, महिला के खाते में।
जी। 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 जी।
मुझको पता लगा है कि भाजपा ने अखबार में अपने इश्तार में एक फार्म छपवा दिया है, फार्म भरो पैसा लियो, ये फार्म भरो एक हज़ार रुपया महीना मिलेगा, भाजपा की सरकार बनेगी।
जी। जी।
तो इसका मैं सुन रहा हूँ कि गांव-गांव में बहुत असर हो रहा है।
जी जी। जी, इसमें हुआ ये है कि चूँकि ये घोषणा पत्र में है और पहले दौर में तो उतना ज़्यादा असर नहीं कर पाया क्योंकि ठीक से पहचान नहीं हो पाया था, तो बहुत बड़ा इलाका कम पड़ता है जी।
हाँ, हाँ, पहचान नहीं पाया। दूसरा बहुत बड़ा इलाका ऐसा है जहाँ अखबार वगैरह कम पढ़ा जाता है, कम पहुँचता है।
और लेकिन दूसरे इसमें असर दिख रहा है सत्तर सीटों पे थोड़ा सा लोगों तक पहुंचने की कोशिश हो गई, बहुत भाजपा वाले प्रचारित भी कर रहे हैं।
सत्तर सीटों पे। हम्म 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 हम्म
हालांकि इसको लेके कांग्रेस ने चुनाव आयोग में शिकायत की, आयोग ने नोटिस भी जारी किया है जो फॉर्म भराने के तौर तरीके को लेके, ये भी हुआ है।
हाँ।
अब आ, महिला, अब आपको देख रहे हैं कि इस तरह के एक फैसले हुए थे 2013 में, जिसमें महिलाओं के नाम से राशन कार्ड बनाया गया था, पहली बार इस तरह का प्रयोग हुआ था, तो उसका भी असर पड़ा था, असर पड़ा था, महिलाओं ने बढ़ चढ़ के वोट किया था, सरकार तीसरी बार आई थी, तो मतलब तो चुनाव जीतने में कामयाब रही रमन सिंह की, तो कुछ इसी तरह का प्रयोग है।
हाँ। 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 हम्म उसका भी असर पड़ा था। हाँ। हाँ। हम्म हाँ। हाँ। एक चीज़ और, कल कांग्रेस के एक नेता से मेरी बात हो रही थी रात में, मैं शशांक को अकेले क्यों बताऊं, आपको भी बताता हूं इस बात को। वो नेता फिक्रमंद थे कि भाजपा ने जो महिलाओं को बारह हज़ार रुपया साल देने की जो बात कही है उसकी हमारे पास कोई काट नहीं है, हमारा घोषणा पत्र है उसमें कोई काट नहीं है, और अगर हमारी पार्टी तुरंत ही इसका कोई काट नहीं ढूंढ पाई तो हमको इसका नुकसान हो सकता है, ऐसा कांग्रेस के एक नेता का मानना था।
जी।
लेकिन उन्होंने साथ साथ कहा कि ये फिक्र कल तक शायद हमारी दूर हो जाए और कल तक हो सकता है कि कांग्रेस इसका कोई काट सामने रख दे। कल यानी आज की बात है, आज जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं वो दिन चल रहा है जिस दिन को लेकर कांग्रेस के उस नेता ने मुझसे कहा कि आज हम भाजपा के बारह हज़ार रुपये साल प्रति महिला को देने की घोषणा का कोई काट आज सामने रख देंगे, ऐसा उनका कहना है।
जी। जी।
देखते हैं क्या होता है। आज अभी अभी करीब करीब ग्यारह घंटे बाकी हैं आज पूरा होने में, देखते हैं कुछ होता है क्या। हो सकता है इसकी एडिटिंग होने में जो समय लगेगा उतनी देर में ही कोई घोषणा आ जाए तो हम इसके हेडिंग वेडिंग में कहीं जोड़ लेंगे उसको।
बिल्कुल।
शशांक, अपन सीटों पे बात चालू करें अब। ये जैसे हमने भरतपुर सोनहत की बात कर ली, तो इसमें रेणुका सिंह जो है उनको महिला होने के नाते फ़ायदा मिलेगा, ये महिला वाली घोषणा जो है।
जी। जी। जी।
उनको सुखवंती सिंह जो आम आदमी पार्टी की महिला कैंडिडेट है उनके कारण कुछ नुकसान भी हो सकता है।
बिल्कुल।
तेज तर्रार महिला है ये।
जी।
कई जगह मैं देखता हूँ परिवारों में ये रहता है कि जब ननंद ससुराल से लौट के आती है तो घर की भाभियाँ वगैरह ज़्यादा खुश नहीं होती हैं, उनको लगता है बोझा आ गया है।
जी। बिल्कुल। जी।
हो सकता है ऐसा कोई नुकसान भी हो रेणुका सिंह को, होना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। अब हम अगली सीट पे आते हैं, मनेंद्रगढ़ विधानसभा।
जी।
ठीक है, मनेंद्रगढ़ विधानसभा में कांग्रेस के रमेश सिंह,
जी, बिल्कुल। जी।
भाजपा के श्याम बिहारी जायसवाल और भी बहुत सारे विधायक हैं।
जी।
मनेंद्रगढ़ में अभी क्या स्थिति है, अभी कौन विधायक हैं, क्या हैं?
अभी मौजूदा विधायक है डॉक्टर विनय जायसवाल, उनकी टिकट कटी है, कांग्रेस के थे और उनकी जगह में नए कैंडिडेट दिए हैं रमेश सिंह।
उनकी टिकट कटी है, कांग्रेस के थे विनय जायसवाल। तो ये विनय जायसवाल की टिकट कटने की नौबत क्यों आई थी?
देखिए, पिछले चुनाव में भी वो पाँच एक हज़ार के आसपास के वोटों से जीते थे।
अच्छा,
इन सब के बाद शिकवा शिकायत हुई थी काफ़ी उनको लेके, काम काम काज वगैरह को लेके।
हाँ।
तो अब इससे भी अलग हट के बता दूं, जब ये मुख्यमंत्री पद का चयन हो रहा था, दौर चल रहा था, तो सी फाइव मतलब टी एस सिंहदेव के सरकारी बंगले शंकर नगर में विधायक इकट्ठा हुए थे, जो सिंहदेव के समर्थक पच्चीस तीस, तो उसमें विनय जायसवाल भी थे।
हाँ। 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 अच्छा,
और उस समय नारेबाजी होती तो सबसे तेज ना, नारे लगते थे, आवाज़ रहती थी विनय जायसवाल की।
विनय जायसवाल की
बाद में समय बदलता गया और धीरे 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 वो खेमा सिंहदेव का साथ छोड़ दिए, छोड़ दिए, हाँ पूरी तरह।
ये छोड़ दिया था इन्होंने। हाँ,
फिर पत्नी भी इनकी मेयर बन गई, मेयर बनाने में कामयाब रहे।
अच्छा,
और एक आध अपने रिश्तेदार किसी को जिला कांग्रेस का अध्यक्ष बनवाना चाहते थे, इस तरह का कुछ कुछ था।
हम्म
तो धीरे धीरे कांग्रेस संगठन में इनको काफ़ी विरोध हो गया,
हम्म। यानी परिवार को काफ़ी इन्होंने सेटल कर दिया था, खुद अनसेटल हो गए।
सेटल कर दिया। बिल्कुल।
ये परिवारवाद का आरोप कांग्रेस पे लगता है। इसमें मैं दिलचस्प बात बता दूं, आज सुबह सुबह अभी देख कर आ रहा हूं कर्नाटक में जो येदियुरप्पा थे, जो भाजपा के सबसे बड़े नेता थे, भाजपा के मुख्यमंत्री थे, जिनको हटाते ही भाजपा राज्य खो बैठी वहाँ पर, जिनको 75 साल पार हो जाने के बाद में मार्गदर्शक मंडल भेजने के बजाय दोबारा तिबारा मुख्यमंत्री बनाया था भाजपा ने, जिनको हटाया और सत्ता से बाहर हो गई, उन येदियुरप्पा के विधायक बेटे को आज कर्नाटक भाजपा का अध्यक्ष बनाया गया है।
जी। जी। जी।
ये वंशवाद और परिवारवाद ये सब जो है कांग्रेस के ऊपर तो तोहमत लगती ही है, लेकिन पूरे कर्नाटक में भाजपा को केवल येदियुरप्पा के बेटे ही मिले वहाँ पे।
जी।
रमेश येदियुरप्पा नाम है शायद उनका, विधायक हैं वो, उनको कर्नाटक भाजपा का अध्यक्ष मनोनीत किया गया है।
जी।
तो आप बतला रहे थे कि यहाँ पर जो थे विनय विनय जायसवाल, तो उनकी पत्नी वहाँ पे मेयर बन गई और परिवार के किसी को कुछ बनवा दिया, तो ठीक ही किया अपने पार्टी की परंपराओं के हिसाब से ठीक किया था उन्होंने।
जायसवाल, हाँ। हाँ जी। जी, बनवाना चाह रहे थे, नहीं होगा। हम्म, बिल्कुल। अब का
यहाँ से टी एस सिंहदेव जो हैं अंबिकापुर के सबसे बड़े, सरगुजा के सबसे बड़े नेता, उनके भतीजे भी तो कुछ वहाँ जिला पंचायत में कुछ हैं, उपाध्यक्ष हैं उनके भतीजे भी।
बड़े नेता हैं जी। जिला पंचायत उपाध्यक्ष हैं। हम्म, सरगुजा जिला पंचायत के उपाध्यक्ष, हाँ।
अच्छा, तो मनेंद्रगढ़ की बात करें।
तो ये अब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मनेंद्रगढ़ जो विधानसभा है वो दो भागों में बटा हुआ है, एक चिरमिरी, खड़गवां और मनेंद्रगढ़।
हाँ। अच्छा। हाँ।
तो अब तक जो जितने भी प्रत्याशी होते थे वो चिरमिरी बेल्ट से होते थे, वोटर वहाँ ज़्यादा है चिरमिरी या खड़गवां में, तो कुल मिला के उधर।
हाँ। अच्छा। हाँ।
ये बहुत सालों बाद ऐसा हुआ है कि खड़गवां नहीं, ये मनेंद्रगढ़ के, हाँ, तो ये रमेश सिंह को मिला है।
कि खड़गवां के लोगों को मौका मिला है, मनेंद्रगढ़ के लोगों को। हाँ।
ये रमेश सिंह पेशे से वकील हैं, कांग्रेस के मुलाना, एक बार निर्दलीय चुनाव लड़ चुके हैं और इनकी बहन मनेंद्रगढ़ नगर पालिका की अध्यक्ष हैं, दो बार की अध्यक्ष हैं,
हम्म। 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 अच्छा, वो इसी विधानसभा सीट में आता है, तो अगर उनका काम अच्छा होगा तो इनको मदद भी मिलेगी, काम अच्छा नहीं होगा तो इनको नुकसान भी होगा।
इसी विधानसभा मनेंद्रगढ़ में ही आता है। मिल, बिल्कुल, हाँ, सक्रिय है, वो टिकट के दावेदार थी, पैनल में उनके नाम पर था, विचार कर भी हो रहे थे और मजबूत भी है, उनकी साख अच्छी है, प्रभा पटेल नाम है।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
तो
मुझको ऐसा क्यों याद पड़ रहा है कि जिस विनय जायसवाल की आप बात कर रहे हैं, विधायक की, जब उनका नाम आया कि इनको टिकट नहीं मिल रही है, कट रही है, तो किसी से फ़ोन पे बात कर रहे थे कि मैं गोंडवाना पार्टी से लड़ लूँगा, यहाँ पे दस हज़ार वोट तो गोंडवाना के हैं, उतना तो मिल जाएगा।
जी जी जी, वो उसी में आ रहा हूँ।
हाँ।
अभी ये, अब ये चूँकि अब मनेंद्रगढ़ से रमेश सिंह को डिक्लेयर किए हैं।
हाँ।
रमेश सिंह के बाद अभी एक गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से इस्माइल शेख को मिला है।
अच्छा।
तो ऐसी चर्चा है कि पहले उनका ऑडियो विनय जायसवाल का ओपन हो गया था, तो कुछ कहना चर्चा में ये है कि उन्होंने ही टिकट दिलवाया है इस्माइल शेख को, ऐसा प्रचारित भी है,
हाँ। विनय जायसवाल ने ही इस्माइल शेख को टिकट दिलवा दिया है यहाँ से।
टिकट दिलवाया एक तरह से।
अच्छा।
हालांकि वो खुद अपने आप को बाहर कर दिए हैं, उस विधानसभा में नहीं है और कांग्रेस में हैं, पार्टी नहीं है।
अच्छा, लेकिन कांग्रेस में है, पार्टी नहीं छोड़ी है।
पत, पत्नी उनकी जिला पंचायत मेयर है चिरमिरी की, उतना आसान भी नहीं है।
ठीक ठीक, तो उतना आसान भी नहीं है, सरकार के कई तरह के नियमों से बंधे रहते हैं म्यूनिसिपल के लोग।
बंद बिल्कुल जी।
हाँ।
और इसमें भाजपा के हैं श्याम बिहारी जायसवाल, एक बार विधायक रह चुके हैं, ये भी सक्रिय हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा।
और ये दो मनेन्द्र कोरिया, अविभाजित कोरिया जिले की तीन सीटें, यह गोंडवाना का अच्छा खासा प्रभाव है।
हाँ। अच्छा,
हाँ, तो मतलब ये त्रिकोणी जैसी स्थिति आती है।
ऐसा।
हाँ, तो
और दूसरा मेरे को जो नाम से जो समझ आ रहा है कि श्याम बिहारी जायसवाल और जो कांग्रेस ने जिनकी टिकट काटी है विनय जायसवाल, दोनों एक ही समाज या उसके भी दिख रहे हैं।
जी। जी। जी, एक ही समाज के हैं, लेकिन इनमें खूब वो थे तनाव की, मतलब विवाद था, विवाद वैसा नहीं था।
आहा आहा, प्रेम वैसा नहीं है। ठीक ठीक।
अब भले अब उनकी नाराज़गी का फ़ायदा उनको मिल जाता, अलग नहीं।
तो आपके हिसाब से यहाँ पर कांग्रेस, भाजपा और गोंडवाना में ट्रायंगुलर जैसा माहौल हो सकता है?
अभी तो सीधा है, लेकिन ये दमदार मौजूदगी दिखा सकते हैं कुछ वोट काटने की भूमिका में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी।
हाँ, ऐसा। ठीक है, तो ये गोंडवाना का नतीजे यहाँ देखने पड़ेंगे।
जी,
गोंडवाना को ज़्यादा वोट मिलेंगे तो कांग्रेस और भाजपा में से नुकसान किसका अधिक होगा?
ज़्यादा तो नुकसान होगा कांग्रेस को।
कांग्रेस का ज़्यादा होगा।
जी जी।
ठीक, अगली सीट पे आते हैं बैकुंठपुर।
जी।
बैकुंठपुर में कांग्रेस की मौजूदा विधायक अंबिका सिंहदेव, भाजपा के भैया लाल राजवाड़े, दोनों ही नाम कुछ मेरे को सुनाई पड़ रहे हैं, पहले के याद पड़ रहे हैं, कुछ ऐसा ही है क्या?
जी। जी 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 बिल्कुल।
यही दोनों पहले भी थे क्या 2018 में?
ये पहले भी आप आमने सामने उस समय भी हुए थे।
उस समय भी थे।
जी जी बिल्कुल
तो चुनाव रिपीट हो रहा है, तो पोस्टर वोस्टर दोनों के काम भी आ सकते हैं अगर, क्योंकि विधानसभा क्षेत्र वही है, कैंडिडेट वही है, निशान वही है, सब कुछ वही है।
बिल्कुल। जी जी हम्म। ये भैयालाल राजवाड़े रमन सिंह सरकार में मंत्री रहे।
हाँ, मुझको चेहरा याद आ रहा है इनका,
हाँ, और अंबिकापुर, अंबिका सिंहदेव के बारे में सभी मालूम, रामचंद्र सिंहदेव की भतीजी हैं।
भतीजी हैं ये।
हाँ, और कांग्रेस से एक ज़्यादातर मौका ऐसा आया है कि ज़्यादातर समय में राज परिवार से ही विधायक रहे वहाँ पर, और लंबे तक रहे।
हम्म, वहाँ पर टी रामचंद्र सिंहदेव ही लंबे समय तक रहे।
एक शुरुआत में शायद ज्वाला प्रसाद चतुर्वेदी इस तरह का कोई नाम था, विधायक रहे।
हम्म हम्म।
बाकी यहाँ से आपको देवेंद्र कुमारी सिंहदेव भी विधायक रही, टी एस सिंहदेव के बैकुंठपुर से की माता, क्योंकि क्या होता था कि ज़्यादातर बस्तर की रिजर्व सीटें थी, तो बैकुंठपुर ऐसा था जो जहाँ एक संभावना थी, थी।
यहाँ ये बैकुंठपुर से टी एस सिंहदेव की माता जी। अच्छा। हम्म। हाँ हाँ,
तो वहाँ से विधायक रही एक बार और मंत्री भी रही।
यहाँ पे गोंडवाना के भी कोई कैंडिडेट हैं?
हाँ, है ना, संजय कमरो इंजीनियर है पेशे से, और ये आम आदमी पार्टी के भी हैं, आकाश जायसवाल कर, ये भी हैं।
अच्छा। आम आदमी पार्टी। हाँ।
और थोड़ा सा इसमें बता दूं कि ये टी एस सिंहदेव भी एक बार चुनाव लड़े थे यहाँ से, यहाँ से कांग्रेस की टिकट से।
यहाँ से? हाँ।
उस समय रामचंद्र सिंहदेव ने उनको हरा दिया था निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में।
क्या कह रहे हो आप?
वो हुआ ये था कि अर्जुन सिंह चाहते थे रामचंद्र सिंहदेव को टिकट मिले, दिग्विजय सिंह ने इनको टिकट दिलवा दिए थे टी एस सिंहदेव को, तो वो नाराज़ होकर निर्दलीय चुनाव में लड़ गए, तो टी एस सिंहदेव चुनाव हार गए थे।
हाँ। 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 हम्म। आपको एक दिलचस्प बात बतलाता हूँ। रामचंद्र सिंहदेव जो हैं अब नहीं रह गए, प्रदेश के शायद सबसे ईमानदार नेताओं में से एक थे, सबसे ईमानदार, सबसे सरल।
जी।
मुझसे बहुत प्रेम रखते थे, उनके घर में जाता था, बहुत किफ़ायती थे, खर्च नहीं करते थे, एकदम एक क्लर्क की ज़िंदगी जीते थे वो, जो सरकारी विभाग में कोई ईमानदार क्लर्क जैसा जी सकता है, रामचंद्र सिंहदेव वैसी ही ज़िंदगी जीते थे।
बिल्कुल।
सड़क के किनारे से वो सोफ़ा खरीद के ले आए थे पंडरी से, एकदम ऑर्डिनरी सोफ़ा सड़क किनारे कैसा मिल सकता है, उसी को ले आए थे, उसी में रहते थे। एक सिंगल खाट थी, उसी में मच्छरदानी लगा के रहते थे वो। और इतने किफ़ायत पसंद थे कि मुझको पूछते थे कि आ, तुम अंगूर खाओगे क्या? मैं हाँ कहता था तो छः आठ दाना अंगूर देते थे एक कटोरी में। फिर मैं उनके आदमी को डांट डपट के और बुलवाता था तो पता लगता था कि कुल एक पाव ही अंगूर लेके आते हैं जिसको तीन चार दिन चलाते हैं। बड़े किफ़ायत पसंद थे वो, एक पैसे का किसी से उन्होंने उपकार कभी नहीं लिया, एक पैसे की चाय किसी से नहीं पी, पूरी ज़िंदगी ईमानदारी से उन्होंने राजनीति की। ऐसे व्यक्ति थे। और इंटरेस्टिंग बात बतलाता हूँ, उनकी बताई हुई, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में ये पढ़ते थे और उस समय वीपी सिंह और अर्जुन सिंह इनके साथ में थे, एक आध साल आगे पीछे रहे होंगे, लेकिन वो दोनों इनके साथ में थे।
जी। जी। हाँ।
आप सोचिए कैसा बैच रहा होगा वो, जिसमें वीपी सिंह, अर्जुन सिंह, रामचंद्र सिंहदेव, इस किस्म के लोग थे उस बैच में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में। ऐसे बहुत सारे इनके किस्से अनगिनत हैं, लेकिन हमको आगे की सीटों पे भी जाना है। अभी तीसरे नंबर पे हैं, चौदह तक पहुंचना है, शाम हो जाएगी।
जी।
हाँ, तो यहाँ अंबिका सिंहदेव जो है, इनके बारे में तो सोशल मीडिया में आता था, इनके पति ने लिख दिया था कि राजनीति छोड़ दो, घर आ जाओ।
तो जी। जी जी बिल्कुल।
शायद वो लंदन में रहते हैं, ये भी कुछ अरसा यहाँ रहती हैं, कुछ वहाँ रहती हैं।
जी। जी।
क्या मामला था वो?
नहीं, वो इनके खिलाफ कुछ वहाँ विरोध का स्वर थे पार्टी के भीतर में, तो उसको लेके काफ़ी दुखी हो गए थे उनके पति, तो वो नहीं चमड़ी बिल्कुल, तो वो चाह नहीं चाहते थे कि अब आगे भी कंटिन्यू करे, विधायक रहें।
हम्म हम्म। अच्छा, वो राजनीति में नहीं है इसलिए चमड़ी उतनी मोटी नहीं हुई होगी अभी। ठीक ठीक।
तो खैर अब ये अंबिका सिंहदेव सक्रिय रही हैं।
हम्म।
दूसरे विधायकों की तरह बहुत सारे विधायक हैं जिन पर कमीशन हो इस तरह का रहे, उस तरह का इनके साथ कुछ नहीं है, कुछ नहीं है,
कुछ नहीं रहा, यानी रामचंद्र सिंहदेव की विरासत में इनको ईमानदारी भी मिली हुई है।
मिली हुई है, साख है, अच्छी है इनकी।
हम्म हम्म हम्म।
और थोड़े संगठन से अभी भी उतना तालमेल नहीं बैठ पा रहा है।
ठीक।
दूसरा इसमें ये गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के जो संजय कमरो पिछली बार भी लड़े थे, बीस एक हज़ार वोट मिले थे।
हाँ हाँ हाँ। ऐसा?
हाँ, तो इस बार भी दमदार मौजूदगी दिख रही है।
ये गोंडवाना के वोटर्स जो हैं बिल्कुल लॉयल और समर्पित रहते हैं क्या?
समर्पित रहते हैं बिल्कुल,
वो उनको मालूम है कि उनका कैंडिडेट ना भी जीते तो भी उसको वोट देते हैं।
न भी बिल्कुल, सीमित साधन संसाधन,
वो यानी इस पे भरोसा नहीं करते कि जीतने वाले को वोट देना चाहिए, वोट क्यों खराब करें, ऐसा कुछ नहीं, अपनी पार्टी को वोट देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा।
तो ये भैया लाल राजवाड़े के साथ पुराने वो हैं, सक्रिय काफ़ी रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा सा टीका टिप्पणियों को लेके काफ़ी चर्चा में रहे हैं, बयानों के लेके, तो कुछ नाराज़गी इनको लेकर भी है, लेकिन कुल मिला के
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। इनकी खबरें जो हैं वो नकारात्मक ज़्यादा आती हैं, जब आती हैं किसी विवाद या बवाल को लेकर आती हैं।
बिल्कुल। जी बिल्कुल।
कई बार तो मुझको याद है इनके मंच और माइक से दिए हुए गए बयान जो हैं उसको लेकर भी विवाद रहते आए हैं।
बिल्कुल। विवाद होता है बिल्कुल।
हम्म।
तो कुल मिला के त्रिकोणी जैसा
आम आदमी पार्टी का यहाँ क्या रहेगा? सरगुजा में कई जगह आम आदमी पार्टी दिख रही है।
उतारे हैं सब जगह इन्होंने संगठन तो तैयार किया हुआ है, कार्यकर्ता हैं, और बहुत ज़्यादा अभी उस उस स्टेज में दिख नहीं रहा है प्रचार जैसा उम्मीद कर रहे थे।
हाँ हाँ। तो आपका कहना यह है कि अंबिका सिंहदेव, भैयालाल राजवाड़े और संजय कमरो, ये तीनों पिछले बार भी थे, इस बार भी हैं, तीनों के तीनों।
जी। इस बार भी, इस बार भी तीनों।
ये मेरे ख्याल से अनोखी सीट है ऐसी, छत्तीसगढ़ में ऐसी सीट कम होगी जिसमें तीन कैंडिडेट ज्यों के त्यों रिपीट हो रहे हैं।
जी बिल्कुल। जी कम होगी। बिल्कुल।
तो इसमें जो ईवीएम मशीन है उसमें स्टिकर वगैरह चिपकाने में भी मेहनत बचेगी शायद चुनाव आयोग की।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
खैर, अगली सीट है रामानुजगंज विधानसभा अनुसूचित जनजाति, एसटी रिजर्व सीट है ये।
जी।
यहाँ से कांग्रेस के कैंडिडेट मुझको दिख रहे हैं डॉक्टर अजय तिर्की और भाजपा के दिख रहे हैं रामविचार नेताम।
जी। जी।
तो ये यहाँ कांग्रेस ने कैंडिडेट अपने बदल दिए हैं।
बदल दी। बृहस्पति सिंह बहुत चर्चित नेता
अच्छा, चर्चित बृहस्पति सिंह यहीं से थे।
यहीं से थे।
अच्छा, तो उनको हटा दिया है कांग्रेस ने और कांग्रेस ने डॉक्टर अजय तिर्की को दिया है।
जी। जी जी। बिल्कुल।
ये क्या करते हैं?
अजय तिर्की अंबिकापुर के मेयर हैं।
अंबिकापुर के मेयर हैं अभी।
हाँ, और ए, वो मूलतः वहीं के रहने वाले हैं, उनके रामानुजगंज के गांव में, पास में ही उनका गांव है।
हाँ। अच्छा।
बहुत अच्छे डॉक्टर भी हैं, मिलनसार हैं, विनम्र हैं, और उनके मुकाबले में हैं रामविचार नेताम।
हाँ। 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 अच्छा।
अब पहले तो टिकट को लेके खींचतान हुई, लेकिन ये तैयारी पहले से कर रहे थे वहाँ, उनको इशारा था कि इनको देना ही है ऐसा करके,
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। इनका नाम पिछले बार भी चर्चा में कहीं कहीं पे था, हवा में चर्चा में था।
अलग चर्चा में था, लेकिन वो दूसरी सीटों की।
हाँ।
तो अब अब ये बृहस्पति सिंह के समर्थक खामोश हैं और वो खुद भी विधानसभा छोड़ के चले गए हैं दूसरी जगह, उनको अपने आप को वो कर पार्टी पार्टी नहीं छोड़ी है।
हाँ। पार्टी नहीं छोड़ी है। हम्म।
पहले कुछ दिन आक्रामक थे, सार्वजनिक बयानबाजी किए सारे, इनकी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शिंदे से तुलना की, ये पार्टी तोड़ सकते हैं, लेकिन उसके बाद देर सवेर खामोश हो गए पार्टी के नेताओं की समझाइश पे, लेकिन वो चले गए हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
और उनके एक्चुअल उनके संगठन के लोग वहाँ भी अमर, इनका अपना एक अलग संगठन था अमर बृहस्पति सिंह का, और पार्टी का एक अलग संगठन था, तो दोनों के अलग अलग काम कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
बृहस्पति सिंह दमदार तो थे, काफ़ी उनको फ्री हैंड मिला हुआ था, काफ़ी काम भी कराए थे।
हाँ। हाँ। हाँ।
अब समर्थक खामोश हैं तो थोड़ा सा परेशानी में है अजय टिर्की कांग्रेस प्रत्याशी,
हाँ। हाँ। ऐसा यानी कांग्रेस के सारे कार्यकर्ता काम कर रहे हों यहाँ पे, ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल नहीं है। हाँ, और उस मुकाबले में ये थोड़ी बेहतर स्थिति में है राम विचार नेता भाजपा, पुराने भी हैं बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन इनके साथ भी ये हुआ था पिछले विधानसभा में चुनाव में आ, एक उनके विनय पैकरा अपना एक बागी कैंडिडेट समर्थक खड़े हो गए थे उनके करीबी, और बीस एक हज़ार वोट पा नहीं तीस एक हज़ार वोट पा गए थे, तो उनसे भाजपा के बागी, तो उससे काफ़ी नुकसान हुआ था, तीस हज़ार।
हम्म। कौन? राम विचार पुराने व्यक्ति हैं, इन्होंने पार्टी कभी छोड़ी भी नहीं है। हाँ। हम्म। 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 किस पार्टी के बागी थे? अच्छा। कितने? तीस हजार? अच्छा।
तो विनय पैकरा खड़े हुए थे। तो खैर इस बार उतने प्रभावी नहीं है, मतलब बागी जो उनसे नाराज़ राम विचार से, वो मजबूती से लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। राम विचार की पत्नी भी तो कोई स्थानीय संस्था में पंचायत वगैरह, जिला पंचायत अध्यक्ष रही हैं।
जिला पंचायत अध्यक्ष रही रही हैं, सक्रिय हैं।
हम्म, याद है मुझको।
हाँ, तो पहले भी ये लड़ते रहे इस क्षेत्र से, तो मजबूत हैं।
हाँ।
और पहला पहली सूची 21 लोगों की सूची में राम विचार भी थे, तो काफ़ी मौका भी मिला है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो अब तक स्थिति थोड़ी सी बेहतर स्थिति में है बिल्कुल।
हम्म, ऐसा। ये राम विचार नेताम के बारे में छोटी सी बात आपको बतलाऊं, बड़ी दिलचस्प है। ये जब रमन सिंह की सरकार बनी और राम विचार नेताम को मंत्री बनाया गया, मेरी इनसे पहली मुलाकात कहीं पे हुई, तो इन्होंने कहा मुझको कि सर मैं तो आपको बहुत पहले से जानता हूँ, मैं आपका बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। तो मुझको समझ नहीं आया कि मेरी इनकी मुलाकात कहाँ पे हुई है। फिर बाद में पता लगा कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का एक प्रशिक्षण शिविर हुआ था रायपुर में, और उसमें काफ़ी सैकड़ों लोग थे।
जी। अच्छा।
उसमें मंच पर गोविंदाचार्य आने वाले थे और मुझको जब विद्यार्थी परिषद ने कहा कि आपको भी वक्ता बनाकर हम बुलाना चाहते हैं, तो मेरे जितने वामपंथी दोस्त थे वो हैरान हुए जब मैंने हाँ कह दी और कार्ड में मेरा नाम छप गया विद्यार्थी परिषद के कार्यक्रम में मैं भी एक वक्ता। तो मुझको वामपंथी साथियों ने फ़ोन करके पूछा कि आप फुल पैंट पहनकर जाएंगे कि हाफ पैंट पहनकर जाएंगे कार्यक्रम में? तो मैंने कहा कि मैं फुल पैंट पहन के जाऊंगा और मैं वहाँ पर विद्यार्थी परिषद की बात करने नहीं जा रहा हूँ, मैं अपनी बात करने जा रहा हूँ। अब मैं उस कहानी को पूरा बतलाना नहीं चाहता, लेकिन संविधान संशोधन की ज़रूरत इस विषय पर गोविंदाचार्य को मैंने कहा कि पहले गोविंदाचार्य जी से बुलवाइए। बड़े ओजस्वी वक्ता, बड़े आरएसएस के बहुत पुराने व्यक्ति और बहुत मृदुभाषी मैं कहूँ आपसे।
बिल्कुल, जी।
इन्होंने 40-45 मिनट कहा। उसके बाद मैंने 40-45 मिनट गोविंदाचार्य जी के खिलाफ कहा, जम कर कहा, इतना जम कर कहा, इतना कड़वा कहा कि कोई और रहता तो उसका मुंह कड़वाहट से भर गया रहता। सुनने वाले सामने विद्यार्थी परिषद के लोग थे, उनके कान कड़वे हो गए रहते, इतना कड़वा बोल रहा था मैं। लेकिन जब मेरा बोलना खत्म हुआ तो सारे विद्यार्थी परिषद के लोग जो ज़मीन पे बैठे थे वो तालियां बजा रहे थे। गोविंदाचार्य जो हैं वो आकर उन्होंने मुझको कहा कि सुनील जी अगली बार मैं आपके घर खाना खाने के लिए आऊँगा। और उन्होंने कार्यक्रम के जो आयोजक थे उनको कहा कि अगली बार मुझको सुनील जी के घर खाना खिलाने ले जाना। इन्होंने बहुत सुंदर बोला है। तो राम विचार नेताम जो सैकड़ों विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता सामने बैठे हुए थे, ये राम विचार नेताम उसी में से एक थे। इन्होंने पहली बार मुझको उसी समय सुना था। कहीं बोलने का क्या फ़ायदा होता है, देखिए राम विचार नेताम मंत्री बने तो वो मेरे प्रशंसक थे, ऐसा उन्होंने मुझको कहा था। अब बहुत साल हो गए हैं, पता नहीं उनको बात याद है कि नहीं, लेकिन दोबारा सरकार बन जाए, मंत्री बन जाए तो मैं उनको याद दिला रहा हूँ कि आप दोबारा मंत्री बनो तो मुझको याद रखना, मैं वही हूँ विद्यार्थी परिषद के कार्यक्रम में आपको जिसकी बात पसंद आई थी या आपको अच्छी लगी थी।
जी।
चलो खैर, तो ये ये राम विचार नेताम से मेरा छोटा सा एक किस्सा जो है ये निपट गया।
जी।
अब यहाँ से आम आदमी पार्टी भी कोई है कैंडिडेट?
जी, नीलम ठाकुर हैं।
हाँ,
और भी कुल ग्यारह प्रत्याशी मैदान में हैं।
नीलम नाम से धोखा होता है, ये पुरुष है महिला है?
नीलम नहीं, जेंट्स हैं, नहीं लेडीज़ हैं, महिला हैं, महिला प्रत्याशी
ये महिला है ये, क्योंकि नीलम चंद्राकर कुरुद में अजय चंद्राकर के खिलाफ पिछले चुनाव में लड़ने वाले एक पुरुष भी थे।
जी।
यहाँ पे ये महिला नीलम है, तो थोड़ा मेरे को धोखा हो गया था सुनकर।
महिला है, बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो आम आदमी पार्टी का थोड़ा बहुत बुनियाद है यहाँ पर है।
बिल्कुल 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 हाँ।
अच्छा, चलिए देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। बृहस्पति सिंह छोड़कर चले गए, लेकिन अपनी नाराज़गी को वहाँ छोड़ के गए हैं।
बिल्कुल।
खुद यानी उनकी काया चली गई है बाहर, उनकी आत्मा अभी वहीं पे है, कुछ नाराज़ है वो, आप जानते हैं कितने नाराज़ हैं। अगली सीट प्रतापपुर विधानसभा, ये भी एसटी रिजर्व सीट है, आदिवासी रिजर्व सीट है।
जी।
यहाँ से कांग्रेस कैंडिडेट हैं राजकुमार मरावी, सॉरी माफ़ कीजिएगा, राजकुमारी मरावी, और भाजपा की कैंडिडेट हैं शकुंतला पोर्ते।
राजकुमारी मरावी। जी। जी।
दोनों महिलाएं।
दोनों महिला।
तो ये दोनों पहली बार लड़ रही हैं क्या?
जी, वो दोनों पहली बार से थे।
तो यहाँ से कांग्रेस ने किसकी टिकट काट दी है? लाइन से टिकटें काटी हैं क्या कांग्रेस ने?
जी, ये वही प्रेम साय सिंह योजना।
अच्छा, प्रेम साय सिंह जो जो शिक्षा मंत्री थे, स्कूल शिक्षा मंत्री, जिनके बारे में कहा जाता है कि स्कूल शिक्षा की बर्बादी में उनका बड़ा योगदान है, वही प्रेम साय सिंह, जिनको आखिरी आखिरी में मोहन मरकाम को मंत्री बनाने के लिए कैबिनेट से जिनको हटाया गया था, वही प्रेम साय सिंह।
स्कूल शिक्षा में थे बिल बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल। हटाया गया। योजना जी, योजना आयोग के अध्यक्ष हैं अभी।
ये प्रेम साय सिंह वही हैं क्या जिन्होंने अपनी पत्नी को ओएसडी या कुछ बना दिया था, बाद में मुख्यमंत्री को हटाना पड़ा था शुरुआत में?
जी, शुरुआत में। जी जी।
ये वही हैं। तो उनको पार्टी ने टिकट नहीं दी, उनके हारने की चर्चा बहुत समय से थी।
नहीं जी। बहुत समय, बिल्कुल।
अच्छा, तो वहाँ से दी है राजकुमारी मरावी को, ये कौन है?
जी, ये जिला पंचायत की अध्यक्ष हैं और पहली बार चुनाव लड़ रही हैं कि अध्यक्ष हाँ पहली, बिल्कुल तो पहली बार चुनाव लड़ रही हैं और भाजपा से है शकुंतला पोर्ते।
हाँ, जिला पंचायत अध्यक्ष तो बहुत बड़ी चीज होती है। हाँ हाँ, ये कौन है?
ये महिला मोर्चा में काफ़ी सक्रिय रही हैं।
हाँ
एक आध बार जिला पंचायत की सदस्य का चुनाव लड़ी थी और ये इनका मुकाबला मेरे ध्यान आ रहा है आपस में टकरा गई थी राम विचार नेताम की पत्नी और ये।
हाँ, अच्छा, तो तो दोनों ही भाजपा के लोग हैं ना?
हाँ तो पढ़ी लिखी दोनों क्या होता दलीय आधार पे होता नहीं है।
ये होता नहीं है,
बिल्कुल। तो बहुत दो चार वोट से ही पीछे रह गई थी, बहुत कम वोटों से। ये अच्छा पकड़ा है, वह पेशे से वकील हैं।
यानी इनका कुछ पकड़ है वहां पर ऐसा।
हाँ शकुंतला पोर्ते।
अच्छा, ये शकुंतला पोर्ते वकील हैं ये।
और जितने भी जो मजबूत बहुत सारे लोग मान रहे थे वहाँ के लोग मतलब चर्चा में, तो शकुंतला बहुत सक्रिय हैं।
हाँ। हम्म, अच्छा,
हाँ तो अब ये कांग्रेस के साथ समस्या ये है कि ये जो प्रेम साय सिंह की टिकट कटी है, उनके समर्थक अब उतने ये दिख तो रहे हैं थोड़ा बहुत, लेकिन उतनी सक्रियता दिख नहीं रही है।
हाँ, अच्छा,
हाँ तो थोड़ा थोड़ी नाराज़गी
यानी मौजूदा विधायक को काटने का कुछ नुकसान होता ही है, चाहे कोई भी पार्टी रहे।
कुछ बिल्कुल, कम से कम थोड़े बहुत बहुत सारे लोग बना के रहते हैं। और प्रेम साय सिंह ऐसे बहुत पुराने भी हैं, अविभाजित मध्य प्रदेश के ज़माने मंत्री, विनम्र हैं।
हाँ, व्यवहार में विनम्र हैं। हाँ, बाकी काम भले उनका खराब रहा हो, व्यवहार ठीक था।
हम्म। जी, व्यवहार ठीक है।
हाँ, मुझको याद है।
तो और hamar raj party से भी गीता सोन्हा है और इस तरह के आम आदमी पार्टी से राजा राम शाह, इस तरह अलग अलग जोगी कांग्रेस के भी प्रत्याशी हैं।
जोगी कांग्रेस, हाँ,
ये अलग अलग इलाकों में टोटल ये तेरह प्रत्याशी हैं।
ऐसा।
तो हाँ, तो कुल मिला के कुछ के कहीं क्षेत्र में पकड़, किसी किसी तरह के पकड़ है,
ये अलग अलग इलाकों में अलग अलग वोटर तबकों में पकड़ वाले लोग हैं।
पकड़ वाले हैं बिल्कुल।
ये अब कितना नुकसान करेंगे ये नहीं पता।
ये देखना है जी
ये बतलाइए, hamar raj party का नाम आज सुबह से आपने पहली बार लिया है, तो ये hamar raj party, इन्होंने भी एक महिला को खड़ा किया है।
जी। जी। जी।
तो इस इस सीट में तीन महिलाएं हो गई आप hamar raj party को जो नाम है वो और भी हो सकती है बचे में।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
जनता कांग्रेस का भी नाम सुबह से पहली बार आपने लिया है, तो इन दोनों का कुछ है क्या वहाँ पर?
जी। बिल्कुल है, ये जी पंचायत की पदाधिकारी हैं गीता, तो अभी नई पार्टी बनी है, चुनाव चिन्ह नया है, लेकिन सक्रियता रही है इन लोगों की सामाजिक स्तर पे, तो फिर भी मुकाबला चिन्ह है।
अच्छा, हाँ। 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 हाँ, बाल्टी बाल्टी चुनाव चिन्ह है hamar raj party का।
बिल्कुल।
हर घर में बच्चे पैदा होते ही बाल्टी देखते आए हैं, तो वो चुनाव चिन्ह है।
जी। जी बिल्कुल। हाँ।
तो ये प्रतापपुर विधानसभा का हो गया।
जी।
मुझको आगे भी बढ़ना पड़ेगा, मैं फंस जाता हूँ कुछ ना कुछ किस्सा कहानी में। उम्र अधिक होने का नतीजा ये रहता है कि यादें अधिक रहती हैं, जो बीच बीच में मुंह मारने लगती हैं। सामरी विधानसभा, ये क्या है?
जी।
ये रिजर्व है कि ये
ये रिजर्व सीट है, ये भी ट्राइबल सीट है।
ये भी S C S T reserve है?
S T.
सामरी विधानसभा आदिवासी सीट है।
जी। जी।
यहाँ से कांग्रेस के विजय पैकरा और भाजपा की उदेश्वरी पैकरा, ये दोनों पैकरा समुदाय के ही हैं दोनों।
जी। की उद्देश्वरी। जी। बिल्कुल बिल्कुल। अब आपको बता दूं,
ये विजय पैकरा अभी तक विधायक नहीं थे कांग्रेस के।
नहीं पहले यहाँ विधायक थे चिंतामणि महाराज।
हाँ हाँ, जो बीच में अभी बहुत आया था, बृजमोहन अग्रवाल गए थे भाजपा में लाने के लिए उनको, उनके वीडियो वगैरह भी आए थे।
बिल्कुल। जी। जी जी। जी।
फिर किसी ने कहा कि हेलीकॉप्टर वगैरह में उनको घुमाया गया, यही था, ये चिंतामणि महाराज ही थे।
जी। बिल्कुल। वही है जी।
ये बतलाइए मुझको, किसी को पार्टी में लेके आना है, पार्टी में महत्व देना है, तो हेलीकॉप्टर उसका बड़ा जरिया रहता है क्या?
जी। जी।
मैं देखता हूँ कि गुरु बाल दास सतनामी समाज के एक नेता हैं, उनकी अभी बहुत सारे वीडियो देखते हैं, कई जगह उनको बीजेपी हेलीकॉप्टर में घुमा रही है।
जी। जी।
तो ये चिंतामणि महाराज, इनका भी हेलीकॉप्टर कुछ वीडियो फोटो देखा है मैंने अभी अभी।
जी। चिंतामणि महाराज के साथ ये है कि वहाँ बहुत बड़ा समुदाय गहिरा गुरु के बेटे हैं, जहाँ बेटे हैं,
ये गहिरा गुरु के बेटे हैं चिंतामणि महाराज, जो अभी तक वहाँ पर कांग्रेस के विधायक थे, उनकी टिकट काटी गई है।
विधायक थे, काटेगी, और वो भाजपा में भी चले गए, शामिल हो गए, और उनके काफ़ी अनुयायी हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो अब ये संत समाज काफ़ी हर विधानसभा, खास करके कंवर में काफ़ी सक्रिय भी है और आदिवासियों लोकप्रिय लोकप्रिय संत रहे।
हाँ, ये आदिवासियों के बीच लोकप्रिय संत हैं ये। हम्म
तो अब उनके पिताजी तो नहीं रहे, लेकिन उनके बड़े भाई, इनके बड़े भाई हैं बब्बू वाहन सिंह, वो संभालते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब ये संघ के काफ़ी करीब हैं, इसलिए पहली फुर्सत में ये चले भी गए।
हम्म हम्म
ये वैसे भाजपा में भी थे, संस्कृत बोर्ड के अध्यक्ष थे।
हाँ,
तो ऐसा इनके सामरी में तो बहुत ज़्यादा इनके छोड़ने से बहुत ज़्यादा प्रभाव तो नहीं है, लेकिन बाकी इलाकों में ये ज़रूर प्रभाव कर रहे हैं।
हम्म हम्म। ऐसा?
हाँ, क्योंकि ये सामरी से प्रभाव है।
यानी इनका बिखरा बिखरा प्रभाव ज़्यादा सीटों पे है।
जैसे उदाहरण के लिए, जैसे सामरी से भी विधायक रहे, ये लुंड्रा से भी विधायक रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तो इनका इनके संत समाज के लोग अलग अलग जगहों में थे जुड़े लोग, तो चिंतामणि महाराज
हम्म। गहिरा गुरु की मान्यता उस इलाके में बड़ी रही बड़ी रही, मुझको याद है।
बड़ी है, बड़ी रही। हाँ बिल्कुल।
मैं तो नहीं मानता किसी को, लेकिन उनकी मान्यता अगर सामाजिक रूप से है तो मैं क्या कर सकता हूँ? मैं किसी के
समाज सेवा में काफ़ी काम किए, महिला इसमें शराब वराब छुड़वाने में इस तरह के काफ़ी उसमें मान
हाँ। ऐसा क्यों याद पड़ रहा है? गहिरा गुरु के नाम पर राज्य का कोई एक आध अलंकरण भी रखा गया था या कुछ था, है ना ऐसा?
हाँ है ना, हाँ बिल्कुल।
हम्म। तो ये हो गया सामरी। सामरी में कांग्रेस ने विजय पैकरा को क्यों चुना?
ये टी एस सिंहदेव की पसंद है और विजय पैकरा ब्लॉक अध्यक्ष रहे हैं एक बार, और भाजपा से जो उद्देश्वरी पैकरा है, ये इनके पति सिद्धनाथ पैकरा दो बार विधायक रहे हैं इसी सीट से
हाँ। हम्म। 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 हाँ। इसी सीट से दो बार के विधायक जो हैं उनकी पत्नी हैं उदेश्वरी पैकरा।
विधायक जी पैकरा।
हाँ।
तो अब अब ये हुआ ये है कि अब एक तरफ से हालांकि बसपा और भी दलों से प्रत्याशी खड़े हुए हैं, यहाँ कुल मिला के इलाके में बसपा और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का गठबंधन है, तो यहाँ से बसपा से कैंडिडेट खड़े हुए आनंद तिग्गा
हाँ। अच्छा। हाँ। तो गोंडवाना के भी वोट उनको मिल सकते हैं।
मिल सकते हैं।
हम्म।
तो अभी मामला सीधा मुकाबला ही है, जैसे से हुआ वोट करने
हम्म। वोट कटेंगे, लेकिन वोट कटेंगे गोंडवाना बसपा मिलके जो वोटों का नुकसान करेंगे, किस पार्टी का ज़्यादा नुकसान होगा?
जी ज़्यादा संभावना कांग्रेस के ही है। हाँ
हाँ, आप कांग्रेस के नुकसान को संभावना देखते हैं कि आशंका देखते हैं?
देखिए क्या होता है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के जो वोटर हैं, ट्राइबल वोटर, ज़्यादातर पहले भाजपा से जुड़े हुए थे, कांग्रेस से जुड़े हुए थे।
हम्म। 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 हम्म।
अब गोंडवाना वोट को पट रहा है तो मतलब सीधे कांग्रेस को नुकसान दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
वैसे ही बसपा, बसपा के उधर से उधर से कांग्रेस को ही ज़्यादा नुकसान हुआ।
हम्म। हम्म। नहीं, आप कांग्रेस के नुकसान को संभावना के रूप में देख रहे हैं, तो आप भाजपा के नज़रिए से देख रहे हैं क्या कि कांग्रेस के नुकसान की संभावना है?
नहीं नहीं नहीं, वहाँ स्थिति
कांग्रेसी उसको देखेंगे कि कांग्रेस को नुकसान की आशंका है ऐसा, तो आप संभावना के रूप में देख रहे हैं उसको, भाजपा के नज़रिए वाले दिख रहे हैं?
जी नहीं नहीं, इस तरह का कुछ नहीं, वहाँ स्थानीय स्थानीय परिस्थितियाँ वैसे दिख रही हैं जो
अच्छा, आपका कुछ नहीं है ऐसा। अच्छा, मैं अगली सीट, सातवीं सीट है आज की, प्रेमनगर विधानसभा।
जी
प्रेमनगर भी आरक्षित सीट है,
नहीं, ये अनारक्षित सीट है।
ये सरगुजा की अनारक्षित सीट है प्रेमनगर।
जी।
ये मैंने इसलिए कहा आपको कि यहाँ से नाम मुझको सारे आदिवासी दिख रहे थे, इसलिए मैंने पूछा कि लिखने में कहीं चूक तो नहीं हो गई है।
जी जी। जी
प्रेमनगर जनरल सीट है, अनारक्षित।
जनरल अनारक्षित सीट है।
यहाँ से कांग्रेस के मौजूदा विधायक हैं खेल साय सिंह।
खेल साय सिंह, बिल्कुल।
खेल साय सिंह मौजूदा विधायक हैं।
जी।
भाजपा ने टिकट दी है भुवन सिंह मरावी को।
जी।
चूंकि कांग्रेस के विधायक थे इसलिए जाहिर है कि भाजपा के कोई विधायक तो वहाँ से थे नहीं, लेकिन गोंडवाना गणतंत्र पार्टी सहित कई पार्टियों के विधायक हैं।
जी। जी। जी।
क्या है शशांक प्रेमनगर के बारे में?
प्रेमनगर दोनों सामान्य सीट है, अनारक्षित सीट है। यहाँ से दोनों ही ट्राइबल कैंडिडेट हैं, दोनों ही मुख्य दलों में।
ठीक है।
अब प्रेम साय सिंह, खेल साय सिंह कई बार के विधायक हैं, सांसद रहे हैं, फिर से उनको रिकेट किया गया है।
हम्म। हम्म।
और ये जो भाजपा के हैं भुवन सिंह मरावी, ये पहले कभी गोंडवाना गणतंत्र पार्टी में थे, फिर ये भाजपा में आए, समाज के जिला अध्यक्ष वगैरह रहे और भाजपा में सक्रिय रहे, तो एक नए कैंडिडेट पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं,
हाँ। अच्छा। कैंडिडेट नए हैं लेकिन राजनीति में पुराने हैं।
राजनीति में पुराने हैं
गोंडवाना में थे तो उसका मतलब है इनकी बुनियाद थोड़ा और भी मजबूत है आदिवासियों के बीच।
और भी है, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा,
और खेल साय सिंह बहुत सहज और सरल विनम्र व्यक्ति हैं, आम लोगों की मतलब गैर आदिवासियों में भी उतने ही लोकप्रिय हैं।
ऐसा यहाँ पे गैर आदिवासी पर्याप्त संख्या में होंगे, इसीलिए ये सीट अनारक्षित है।
हाँ, तो इसलिए पर्याप्त हैं, बिल्कुल। लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट सिक्सटी पर सिक्सटी परसेंट अनारक्षित है, मतलब
लेकिन फिर भी यहाँ पे आदिवासी को ही टिकट दी है दोनों ही पार्टियों ने, ऐसा क्यों है?
दिए गया दोनों पार्टियों ने। अब अब हुआ ये है कि वोट कहीं एक उसमें मत जले जाए। एक बार 2008 में कोशिश हुई थी, कांग्रेस ने नरेश राजवाड़े को दिया था गैर आदिवासियों को, तो रेणुका सिंह चुनाव जीत गई थी।
हाँ। हाँ। अन हाँ हाँ। अच्छा,
तो उसके बाद फिर खेलसाय को दिए गए ताकि वोट सामान्य वोट भी उनको मिलते न किया जाए।
फिर और प्रयोग ना किया जाए।
जी,
अच्छा, तो ये प्रेमनगर जो है इसमें और बाकी जो कैंडिडेट हैं,
जैसे गोंडवाना गणतंत्र पार्टी की उपस्थिति है और लेकिन मुख्य मुकाबला ये दोनों में ही है।
हाँ। हाँ, ऐसा।
जी, भाजपा यहाँ काफ़ी मेहनत कर रही है।
हम्म।
इस इलाके में अभी प्रधानमंत्री की सभा हुई है आसपास सूरजपुर इलाकों में, तो अच्छा खासा माहौल बना है।
अच्छा, अच्छा।
तो
आप ये खेल साय सिंह के बारे में कह रहे हैं कि विनम्र व्यक्ति है, कॉन्स्टिट्यूंसी का नाम भी प्रेम है। मुझको लगता है देश की राजनीति में जो नफरत का बोलबाला है उससे बिल्कुल परे दिख रहा है।
बिल्कुल।
कॉन्स्टिट्यूंसी का नाम प्रेमनगर, कांग्रेस के जो मौजूदा विधायक हैं वो बहुत विनम्र, प्रेम से बात करने वाले, थोड़ा अटपटा नहीं लगता आज की राजनीति में? खैर, अभी हम 7 सीटों तक पहुँचे हैं, 14 सीटें हैं सरगुजा की। अगर हम पूरी 14 सीटों का विश्लेषण अभी इसी सांस में कर लेंगे, अखबार के कुछ पन्ने कोरे छोड़ने पड़ेंगे, क्योंकि मुझको तो कम, शशांक को ज़्यादा काम करना है जाके, मुझको भी संपादकीय लिखना बाकी है, अभी तक बाकी है, अभी नहीं लिख पाया हूँ मैं, मुझको भी जाना है जल्दी नीचे। हम एक काम करते हैं, आज हम यहीं पे एक ब्रेक ले रहे हैं। आप भी इतना देख के सात सीटों पे विश्लेषण कीजिए, हमारी जो बातें हैं उस पे। सरगुजा की बची सात सीटों पर हम कल या परसों आपके सामने फिर आएंगे, ठीक है?
बिल्कुल।
क्योंकि सात सीटों का इत्मीनान से विश्लेषण होना चाहिए। उसमें टी एस सिंहदेव की सीट भी बाकी है अभी तो, जिस पे चर्चा थोड़ी सी ज़्यादा लंबी होगी, दिलचस्प होगी, उसका इतिहास भी बड़ा दिलचस्प है, वर्तमान तो दिलचस्प है ही, भविष्य भी दिलचस्प हो सकता है उस सीट का।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इन सात सीटों पे अभी फ़िलहाल एक रोक लगा रहा हूँ मैं, एक पूर्ण विराम, अल्प विराम, कॉमा लगा रहा हूँ, और इसके बाद हम जल्द ही अगला एपिसोड लेकर बाकी सात सीटों पर आपके सामने चर्चा लेकर मौजूद रहेंगे। फ़िलहाल इजाज़त दीजिए हमको। सात दिलचस्प सीटें सरगुजा की बाकी हैं, और मैं आपको बतला देता हूँ, जो भी राजनीतिक विश्लेषक हैं वो बस्तर और सरगुजा इन दो चीज़ों को तौलना चाहते हैं, इन दो इलाकों को तौलते हैं, इसलिए आप अगला एपिसोड भी ज़रूर ही देखिएगा। फ़िलहाल अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, अपनी टिप्पणी लिखिए नीचे, हम उसको गौर से देखते हैं। और हाँ, सत्रह तारीख को वोट डालने ज़रूर जाइएगा, नहीं तो हमारा जितना बोलना है यहाँ पे वो पूरा बर्बाद हो जाएगा। इस लफ्फाजी को सुनने का कोई मतलब नहीं निकलेगा अगर आप वोट डालने नहीं जाएंगे तो। फिर मिलते हैं।